नमस्ते मेरे बेरोजगार भाई और बहनों, मैं आपकी समस्या से अच्छी तरह अवगत हूँ, क्यों कि आपने काफ़ी समय से अपने घर वालों से बाहर रहकर कोचिंग करके काफ़ी पैसा खर्च करके इस स्तर पर पहुँचे हैं और जब इस स्तर पर पहुँचने के बाद एकदम अगर ब्रेक लग जाता है तो बेरोज़गारों के दिल पर क्या बीतती है ये मुझे बहुत अच्छी तरह पता है। लेकिन माननीय श्री अशोक गहलोत जी और शिक्षा मंत्री डोटासरा जी को शायद ये नहीं पता कि इस वक्त बेरोज़गारों के दिल पर क्या बीत रही है। अगर उनको S B J P R S C की सलाह से ही काम करना था तो इस सलाह को ज्वाइनिंग कराने से पहले जस्ट लेने की क्या ज़रूरत थी, क्यों माना था इसको? आप जब भर्ती कर रहे थे उसी पीरियड में J P R S C ने सलाह क्यों नहीं दी? तो ये लास्ट टाइम पे आके नियुक्ति को रोकने का रीज़न क्या है? इसका जवाब क्या है आपके पास अशोक गहलोत जी, है डोटासरा जी? अगर नहीं है तो आपको इन बेरोजगारों को नियुक्ति देनी चाहिए। अदरवाइज़ अगर आप नियुक्ति नहीं देते हैं तो सभी बेरोजगार जब रोड पर आ जाएंगे तब आप उनका क्या करोगे? क्या करोगे उनका? उनके दिलों के साथ खेलना बंद करो। ये भर्ती तो आपने निकाली भी नहीं थी, लेकिन आपने एक भर्ती अगर सही ढंग से कराई हो तो मुझे बता दीजिए। हर भर्ती के बीच में रोड़ा अटकाते हो आप। एक भर्ती निकले हुए हो जाते हैं चार चार साल, सरकार चली जाती है, दूसरी सरकार आ जाती है, जब तक वो भर्ती अटकी रहती है बेचारे बेरोज़गार ना इधर काम करते हैं ना इधर करते हैं। इससे बढ़िया तो इस पढ़ाई को छोड़कर, शिक्षा को छोड़कर अपनी मजदूरी कर लेंगे, वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। कम से कम सरकार के ऊपर डिपेंडेंट तो नहीं होना पड़ेगा। लेकिन सरकार शिक्षा की तरफ इतना ध्यान दे रही है कि शिक्षित करो, शिक्षित करो, शिक्षित करो, और जो शिक्षित हो गए हैं उनको तुम दर दर की ठोकर खाने के लिए छोड़ रहे हो। ये कैसा न्याय है इस सरकार का? सरकार को ये सोचना चाहिए कि लास्ट टाइम पर नियुक्ति को रोकना कितनी बड़ी बदसलूकी है बेरोजगारों के साथ। इसलिए इस नियुक्ति को जल्दी से जी दिए, अन्यथा ये बेरोजगार युवा धरने पर बैठ जाएगा और रोड जाम हो जाएंगे। क्यों इनको रोडों पर निकलने के लिए आप मजबूर कर रहे हो? फिर कहते हैं कि लड़के, बेरोजगार लड़के शरारत करते हैं, इसमें असामाजिक तत्व आ गए थे, इसलिए ये काम हो गया, ये हो गया, ये हो गया, सौ बातों को लेके चलते हो। तो ऐसी परेशानी नहीं आए उससे पहले ही उसका डिसीजन क्यों नहीं निकालते? बताइए आप मुझे।
कि आपने जब स्कूल आवंटन कर दिए, सारी चीज़ें कर दी, तो ज्वाइनिंग कराने में आपको जब S P R J P R S C की सलाह का पता चला कि हाँ जब उसने सलाह दी है, उससे पहले क्या वो सो रही थी? क्या उससे पहले आपकी कोई बात नहीं होती थी? लास्ट टाइम पे आपने उसकी सलाह को मान के स्टे लगा दिया। वाह सरकार वाह, ऐसी सरकार हो तो फिर कहना ही क्या। बेरोजगार सड़कों पर नहीं आएंगे तो क्या अपने घरों में सोएंगे? उनको ना कुछ काम करने का टाइम है और ना वो कुछ काम कर सकते हैं। क्यों? उन्होंने तो अपना जीवन इन प्रतियोगिता परीक्षाओं में तैयारी के लिए अपने घर का पैसा खुद को इसमें झोंक दिया। अब वो इसके सिवा जाएं तो जाए कहाँ? फिर ये क्या करेंगे? आत्महत्या करेंगे। तो ये बेरोजगारी की आत्महत्या को बनाना चाहती हो आप? आपको शर्म आनी चाहिए। इसलिए इस नियुक्ति को जल्दी से दीजिए, जिससे बेरोजगारों के अंदर जो गुस्सा है उसको शांत किया जा सके। कहीं ये गुस्सा आपके लिए बड़ी आफत लेकर नहीं आ जाए। इसलिए मैं मुख्यमंत्री माननीय श्री अशोक गहलोत जी और शिक्षा मंत्री गोविंद डोटासरा जी से नवनिवेदन करता हूं कि जितनी जल्दी हो सकता है इन नियुक्तियों को दीजिए, सभी बेरोजगार युवाओं को ज्वाइनिंग कराइए और आगे की भर्तियों के लिए का रास्ता साफ करिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। राजीव गुलिया आपके सामने पेश है। Thank you, धन्यवाद। ओके, सत श्री अकाल, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम, नमस्कारम, जय श्री राम।